हरिओम मित्रों मित्रों, इस वीडियो में आप सभी को 2022 जनवरी माह के कॉन्सेप्ट डेट के विषय में जानकारी दे रहे हैं और इसके पहले आप सभी को बताना चाहेंगे कि गर्भधारण में गर्भ की स्थिरता और पुत्र की कामना के लिए ओवल्यूशन यानी वैदिक भाषा में कहें तो मासिक अंड क्रिया का विशेष महत्व माना जाता है और ये दिन शुक्ल पक्ष में पड़े या कृष्ण पक्ष में सिर्फ उस दिन में योग और नक्षत्र का प्रभाव उत्तम होना चाहिए। क्योंकि संतान की प्राप्ति के लिए वैदिक नियम के अनुसार शुक्ल पक्ष के दो दिन कम से कम गर्भ धारण में अनिवार्य होने चाहिए और इसकी विस्तार पूर्वक जानकारी आप चैनल के वीडियो में देख सकते हैं। मित्रों, जैसा कि जनवरी महीना सभी 12 राशियों के लिए गर्भधारण में उत्तम होगा और इसमें चार राशियों के लिए ये ज्यादा प्रभावशाली होगा और डेट की तारीखों के बाद आपको इन राशियों के नाम हम बताएंगे। सर्वप्रथम जनवरी शुक्ल पक्ष के दिनों को देखते हैं तो 3 जनवरी उत्तराषाढ़ा नक्षत्र व्याघात योग दिन रहेगा और ये दिन गर्भधारण में सबसे प्रभावशाली रहेगा। इस तारीख में कॉन्सिप का समय रात्रि 10 से 2 के बीच रख सकते हैं। इसके बाद 5 और 6 की तारीख भी सबसे उत्तम होगी। चूंकि इन दोनों दिनों में नक्षत्र और योग दोनों मुख्य हैं। सर्वसिद्ध घनिष्ठा नक्षत्र सिद्ध योग और शतभिषा नक्षत्र व्यातिपात योग का बलवान दिन होगा। इन दोनों तारीखों में गर्भ धारण का समय रात्रि 9 से 2 के बीच रख सकते हैं। ऐसे दिनों में पति पत्नी को गर्भ धारण से पहले गाय के दूध का सेवन करना चाहिए। 9 जनवरी रेवती नक्षत्र सिद्ध योग दिन रहेगा। ये तारीख योग के प्रभाव से उत्तम होगी। इस दिन में पत्नी को भगवान शिव की रुद्र मंत्र ओम नमो रुद्राय के साथ पूजा करनी चाहिए, जिससे मन चाही संतान की कामना पूरी होती है। इस तारीख में कॉन्सिप का समय रात्रि दस बजकर पच्चीस मिनट से दो के बीच रख सकते हैं और 9 जनवरी के तरह ही 10 जनवरी भी अश्विनी नक्षत्र और सिद्ध योग के साथ प्रभावशाली तिथि रहेगी और इस तारीख में भी रुद्र मंत्र का जाप कर सकते हैं। इस दिन में गर्भ धारण का समय रात्रि 10 से 3 के बीच रखें। इसके बाद 12 और 13 की तारीख भी मनचाही संतान के लिए गर्भधारण में सबसे उत्तम होगी। कृतिका नक्षत्र शुभ योग और रोहिणी नक्षत्र शुक्ल योग दिन रहेगा। इस दिन वे नक्षत्र के प्रभावानुसार पति पत्नी को लाल या पीले वस्त्रों का धारण करना चाहिए, जिससे सर्वार्थ कामना की प्राप्ति होती है। इस तारीख में गर्भ धारण का समय रात्रि नौ बजकर पैंतालीस मिनट से रात्रि दो के बीच रख सकते हैं। इसके बाद कृष्ण पक्ष के दिनों की बात करें तो 17 जनवरी पुनर्वस नक्षत्र विषम योग के साथ ये दिन भी संतान की प्राप्ति के लिए प्रमुख रहेगा। इसमें गर्भ धारण का समय रात्रि 10 से 2 के बीच रख सकते हैं। इसके बाद जनवरी कृष्ण पक्ष में 19 और 20 की तारीखें भी तिथि योग और नक्षत्र के अनुसार उत्तम बनती हैं और ये एक संयोग की ही बात होती है। इन दोनों दिनों में अश्लेषा नक्षत्र आयुष्मान योग, मघा नक्षत्र सौभाग्य योग दिन रहेगा और इनमें गर्भ धारण का समय रात्रि 9 से 2 के बीच रख सकते हैं।
तेईस जनवरी हस्त नक्षत्र सुकर्म योग दिन, कृष्ण पक्ष का ये दिन भी सबसे प्रमुख दिन बनता है। इस तारीख में गर्भ धारण का समय रात्रि 10 से 3 के बीच रख सकते हैं। 26 तारीख विशाखा नक्षत्र गंड योग दिन होगी। दसवीं तिथि के साथ नक्षत्र और योग दिन प्रभावशाली बनेंगे। इस दिन में शाम के समय कमरे में एक मिट्टी का दीपक जलाने से लाभ प्राप्त होता है। इस तारीख में गर्भ धारण का समय रात्रि आठ से एक बजकर पैंतालीस मिनट तक रख सकते हैं। इसके बाद 31 जनवरी सबसे महत्वपूर्ण नक्षत्र श्रवण और सिद्ध योग दिन रहेगा। योग के अनुसार ऐसे दिनों में हर इच्छा की कामना सिद्ध होती है और इस दिन कौनसिप का समय रात्रि 10 से 2 के बीच रखना सही होगा। और जैसा कि कृष्ण पक्ष के दिनों में गर्भ धारण में पति पत्नी को सफेद वस्त्रों का धारण करना चाहिए, काले या नीले वस्त्रों का प्रयोग, काले भोजन का सेवन करना या अन्य कमरे में ऐसे रंग की वस्तुओं का प्रयोग नहीं करना चाहिए। और मित्रों, जैसा कि जनवरी माह पंचांग की गणना के अनुसार मुख्यतः चार राशियों के लिए सबसे ज्यादा प्रभावशाली होगा। हालाँकि ये सभी बारह राशियों के लिए गर्भ धारण में उत्तम माह होगा, लेकिन ये चार राशियाँ ज्यादा प्रभावशाली होंगी। इनके नाम हैं मेष, तुला, सिंह और धनु। ये गर्भधारण में ये महीना इनके लिए सबसे उत्तम बनने वाला है। धन्यवाद, शुभ मंगल।